आज आप लोगों का साथ एक कोई Chole Masala Recipe शेयर करने जा रही हूँ, जो कि आप लोगों को बहुत बहुत पसंद आएगी। छोटे या बड़े जो भी इसे खाएंगे उसका दीवाना हो जाएंगे। आज हम एकदम झटपट स्वादिस्ट Chole Masala तैयार करेंगे, जो कि आसानी तरीका से और कम इंग्रेडिएंट में इसे हम तैयार कर लेंगे। सिर्फ 5 से 7 मिनट में इसे हम तैयार कर लेंगे। और देख पा रहे इनका जो स्ट्रक्चर, आइए आसानी से इसे हम तैयार कर लेंगे।
हाय गाइस, जय जगन्नाथ। Mammi's Kitchen में आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत। चलिए आज का रेसिपी शुरू करते हैं। एक बार मेरे रेसिपी आप लोगों को अच्छा लग रहा है तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए आज का रेसिपी शुरू करते हैं।
सबसे पहले छोला मसाला बनाने के लिए यहाँ पर हमें 1 कप काबुल Chole ली, जो बड़े बड़े दाना रहता है ना, वही Chole लेकर इसे हमें पानी डालकर ओवरनाइट भिगो ली थी। आप देखिए कितने बड़े बड़े फूल चुकी। यहाँ पर हमें एक आलू, इसे हम छील लेंगे। आप लोगों को आलू पसंद है तो डालें, नहीं तो इसे स्किप कर सकते। आलू डालेंगे ना, हमारा छोला मसाला स्ट्रक्चर बहुत अच्छा बनेगी। यहाँ पर देखिए हमें आधा बीट रूट इसे हम छील लेंगे। हमारा जो छोला मसाला का थोड़ी सी कलर चेंज हो, इसलिए हम बीट रूट यहाँ पर यूज़ करेंगे। देखिए सबसे पहले हम जो बीट रूट ली थी ना, इसे हम छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमें कुकर में डाल लेंगे और 1 कप पानी यहाँ पर हमें डाल लेंगे। अब देखिए हमें जो काबुल Chole यहाँ पर हमें डाल देंगे। अब जो आलू हमें छील कर रखे थे ना, वो भी हमें यहाँ पर डाल लेंगे। और देखिए आप पानी जितना आप लोग ग्रेवी चाहिए वो हिसाब से डालें। मैं ये थोड़ी सूखी तैयार करूँगी, इसलिए हम 2 कप पानी यहाँ पर डाल ली और थोड़ी सी यहाँ पर नमक डाल लेंगे। इसे आप कवर लगा लेंगे। आप देखिए हमें मीडियम फ्लेम पे 2 से 3 सीटी यहाँ पर हमें आने देंगे। जब कुकर में 2 सीटी आए, 2 से 3 आप सीटी लगा ले। फिर हवा निकालने के बाद इसे हम थोड़े से चेक कर लेंगे, ताकि हमारा जो Chole अच्छा से कुक हो चुकी। यहाँ पर जब भी देखेंगे आप लोगों का छोला अच्छा कुक नहीं हुआ था, आप 1-2 सीटी और लगा ले। फिर इसे हमें साइड में रख लेंगे।
यहाँ पर देखिए हम गैस ऑन कर लेंगे और एक कढ़ाई को अच्छा से गर्म होने देंगे। कढ़ाई जब अच्छा से गर्म हो जाए हमें 4 से 5 टेबल स्पून ऑयल डाल लेंगे। फिर हमें थोड़ी सी दालचीनी, एक ब्लैक इलायची, जो बड़े वाला इलायची ना वो डाल लेंगे, और एक ग्रीन इलायची, साथ में हमें 8 से 10 काली मिर्च और 4 लौंग, एक सूखी लाल मिर्च। आप जब भी ध्यान देते हुए डालें, नहीं तो ये ऊपर छिटकाता है। और फिर देखिए हम 2 तेज़पत्ता से हम अच्छा से फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर देखिए थोड़ी सी फ्राई होने के बाद हमें 1/4 टेबल स्पून जीरा डाल लेंगे और जीरा अच्छा से भुन जाए। फिर हमें एक मीडियम साइज प्याज को बारीक बारीक काट कर यहाँ पर डाल लेंगे और इसे हम थोड़ी सी सॉफ्ट होने तक इसे पकाएं। जब प्याज हमारा सॉफ्ट हो जाए यहाँ पर हमें एक मीडियम साइज टमाटर बारीक बारीक काट कर डाल लेंगे और 2 सेकंड के लिए इसे हम कवर कर लेंगे। जब भी टमाटर थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए यहाँ पर हमें 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन पेस्ट डाल लेंगे और सारे चीज़ हमें अच्छा से मिक्स कर लेंगे। और ध्यान दीजिए यहाँ पर हमें गैस का फ्लेम मीडियम पे रखेंगे ताकि ये अच्छा से कुक हो जाए। और जब तक इसे हमें अदरक लहसुन का स्मेल हट जाए तब तक के लिए इसे हमें ड्राई फ्राई कर लेंगे। फिर यहाँ पर हमें थोड़ी सी नमक ऐड कर लेंगे। हमें पहले से जब कुकर में बॉईल किए थे ना Chole, वहाँ पर हमें नमक डाले थे, ध्यान देते हुए यहाँ पर हमें थोड़ी सी नमक डाल लेंगे। और यहाँ पर देखिए हमें half tablespoon Kashmir red chilli powder, साथ में थोड़ी सी हल्दी पाउडर और यहाँ पर हमें हाफ टेबल स्पून जीरा और धनिया का पाउडर डाल लेंगे और सारे चीज़ हमें इसे ड्राई फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर हमें पानी यूज़ नहीं करेंगे। फिर यहाँ पर देखिए हमें कुकर में जो आलू और बीटरूट यहाँ पर हम निकाल लेंगे। आप चाहे तो इसे ऐसे बीटरूट खा सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर छोटे छोटे पीसेस भी काट कर डाल सकते हैं। यहाँ पर हमें देखिए आलू और बीटरूट निकाल ली। अब हमें जो Chole और पानी का साथ यहाँ पर हमें डाल लेंगे। अब इसे हम अच्छा से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर जो हमें मसाला यूज़ की थी ना वो निकाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर सारे चीज़ अच्छा से इसे कवर करते हुए मीडियम फ्लेम पे 5 मिनट के लिए पकाया। फिर देखिए यहाँ पर हमें जो आलू ली थी ना इसे हमें हाथ से तोड़कर डाल लेंगे और आप चाहे तो इसे भी काट कर डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर नहीं डालूंगी ताकि इसे हम ऐसे खा लेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम अच्छा से मिक्स कर लेंगे।
और 2 मिनट के लिए इसे हमें लो फ्लेम पे पकाएंगे। देखिए सिर्फ 5 से 7 मिनट में हमारा जो Chole Masala तैयार हो जाएगी। और यहाँ पर देखिए लास्ट में हमें हाफ टेबल स्पून Chole Masala और साथ में हमें यहाँ पर थोड़ी सी गरम मसाला ऐड कर लेंगे। अब सारी चीज़ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमें 2 सेकंड के लिए हमें इसे मसाला का साथ थोड़ी सी पका लेंगे और इसे हम कवर कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर 2 सेकंड का बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर हमें एक हरी मिर्च काट कर डाल लेंगे और इसे हमें कवर कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमें लास्ट में थोड़ी सी दालचीनी पाउडर डाल लेंगे ताकि अच्छा फ्लेवर आए। फिर इसे हमें कवर कर लेंगे और गैस ऑफ कर लेंगे। यहाँ पर देखिए हमारा जो स्वादिष्ट Chole Masala अब तैयार हो चुकी है। इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। आप एक बार इसे ट्राई करें, देखेंगे बहुत स्वादिष्ट लगता है। और देख पा रहे हम सिर्फ 5 से 7 मिनट में इसे तैयार कर ली। बिल्कुल हमारा जो स्वादिष्ट Chole Masala हो चुकी तैयार। आप भी इसे तैयार करें, बहुत बहुत स्वादिष्ट लगता है। हम इसे थोड़े नींबू और प्याज का साथ एंजॉय करेंगे। यहाँ पर देखिए हमारा जो बिल्कुल झटपट बनने वाले स्वादिष्ट Chole Masala अब तैयार हो चुकी। मैं थोड़ा इसे पास में लाकर दिखाती हूँ। आप लोग देखने के बाद आप लोगों का मुंह में भी पानी आए होंगे ना। और आप लोगों को ये कैसे लगे, आप ऐसे तैयार करते हुए रोटी, राइस, चपाती का साथ एंजॉय कर सकते। और बच्चे क्या बड़े सभी को ये बहुत पसंद आने वाले। आप एक बार इसे बनाकर खाएंगे ना, इसे बार बार बनाने के लिए मन करेंगे। यहाँ पर मैं थोड़ी सी आप लोगों को पास में और दिखाती हूँ। देख पा रहे इनका जो टेक्सचर, इनका जो कलर बिल्कुल परफेक्ट तरीके से इसे हम कम इंग्रेडिएंट में तैयार की। आप लोग भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। और इसे हम लच्छा पराठा का साथ एंजॉय करेंगे। और आप लोग भी ऐसे बनाएं। आप लोगों को लच्छा पराठा बनाने का रेसिपी चाहिए तो मेरे पिछले वीडियो पे जाकर देख सकते।
यहाँ पर देखिए हमें इसे लच्छा पराठा का साथ एंजॉय कर रही हूँ। आप लोग भी ऐसे बनाइए, पराठा चपाती राइस का साथ ऐसे तैयार करते हुए एंजॉय करें। और ये जल्दी भी बनकर तैयार हो जाता है, बिल्कुल कम इंग्रेडिएंट में ये बनता है। देख पा रहे हमारा जो लच्छा पराठा का लेयर ऐसा ऐसा हमें मुट्ठा बनाते तो ये बन जाता है। और यहाँ पर देखिए हमें इसे Chole Masala का साथ एंजॉय कर रहे हूँ, आप भी एंजॉय करें।
I hope आप लोगों को रेसिपी अच्छा लगे होंगे। अच्छा लगे तो मुझे भी कमेंट में ज़रूर लिखें ताकि मेरे को भी अच्छा लगे। और बहुत अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। फिर मिलेंगे और एक इंटरेस्टिंग नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय जगन्नाथ।